हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो एमपीएस कोर्स के स्टूडेंट्स हैं, मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट्स हैं और उन सभी के पास में MPSE003 का सब्जेक्ट है। तो आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। चलिए ज़्यादा देर न करते हुए अपनी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो दिसंबर 2023 में मास्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस के एग्ज़ाम देने वाले फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं और उन सभी को जून 2023 का क्वेश्चन पेपर देखना है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे जून 2023 के क्वेश्चन पेपर की। आप सभी के एग्ज़ाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं इसका आइडिया आप सबसे करंट के पेपर को देख के ही लगा सकते हैं, जो कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है। यहाँ पर आप देखोगे आपके सब्जेक्ट का नाम है भारत लोकतंत्र और विकास। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि भाई पेपर में जो क्वेश्चन है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको मिलेंगे और कोशिश आपको ये करनी है कि आप अपना जो क्वेश्चन समझना है उसको इंग्लिश लैंग्वेज में भी पढ़ के देखना है। यहाँ पर कुछ जनरल सी इंस्ट्रक्शंस आप सभी के लिए आती है। आप सभी के लिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करूँ तो टोटल टेन क्वेश्चन आप सभी के पेपर में आएँगे, जिसमें से पाँच पाँच क्वेश्चन के दो सेक्शन बने होंगे। हर सेक्शन से दो दो क्वेश्चन करना कंपलसरी है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपकी इच्छा है, आप किसी भी सेक्शन से कर सकते हो, यानी दो इधर से दो इधर से चार हो गए। और इसके अलावा पांचवा क्वेश्चन आप किसी भी जगह से अटेंड कर सकते हो, चाहे तो ऊपर से या नीचे से। कहने का मतलब यह है किसी भी एक सेक्शन से मैक्सिमम क्वेश्चन जो है हम तीन ही अटेंड कर सकते हैं, तीन से ज़्यादा करेंगे तो हमें नंबर नहीं मिलेंगे। सेकेंड ईयर के जो बच्चे होते हैं उनका दो घंटे का पेपर होता है, लेकिन फर्स्ट ईयर के जो बच्चे हैं उनका पेपर होगा तीन घंटे का। और मार्क्स की बात करें तो एक सब्जेक्ट के जो मार्क्स की तो वो हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है। यहाँ पर जो नोट आप लोगों के लिए इंस्ट्रक्शंस आया है इसमें डायरेक्टली कहा गया है कम से कम हर खंड से आपको दो क्वेश्चन करना है, जैसा कि मैंने बताया। और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो पाँच क्वेश्चन आपको करने हैं। पेपर में आंसर जो है लगभग आपको 500 शब्दों में देना है और सभी अंक जो है समान रूप से आपके हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है और इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है विकास के मॉडल मॉडल ऑफ डेवलपमेंट पर आपको विभिन्न बहसों की चर्चा करनी है। सबसे पहली बात तो भारत का जो विकास का मॉडल था वो कौन सा था? तो भारत जब आज़ाद हुआ तो भारत के सामने दो ऑप्शन थे। पहला ऑप्शन भारत के सामने क्या था? पहला ऑप्शन भारत के सामने पूंजीवाद था। दूसरा ऑप्शन भारत के पास में समाजवाद था। भारत के पास में पहला जो ऑप्शन था वो कौन सा था? पूंजीवाद का। और दूसरा जो ऑप्शन था वो समाजवाद का था। क्योंकि भारत जब आज़ाद हुआ, भारत जब आज़ाद हुआ तो उस समय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शीत युद्ध चल रहा था और शीत युद्ध के कारण क्या है कि अमेरिका यानी अमेरिका की जो पूंजीवादी व्यवस्था थी ये भी ऊंचाइयों पे थी और यूएसएसआर की जो समाजवादी व्यवस्था थी ये भी काफ़ी ऊंचाइयों पर थी। तो बहुत सारे जो विद्वान थे उस समय कंफ्यूज थे, हमें विकास के लिए कौन से मॉडल को अपनाना चाहिए, हमें पूंजीवाद की तरफ जाना चाहिए, समाजवाद को अपनाना चाहिए, इस बात को लेकर बहस हुई। तो पहला मुद्दा तो आप सभी का यह है। दूसरा, जब हम पंचवर्षीय योजना अपना रहे थे तो पंचवर्षीय योजना अपनाते समय भी काफ़ी बहस हुई, क्योंकि बहुत सारे देश के लोगों का मतलब अपने देश के जो बहुत सारे लोग थे उनका ये कहना था कि भारत में उद्योगों पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि बिना इंडस्ट्री के हमारे देश का डेवलपमेंट अत्यधिक हो ये संभव नहीं है। लेकिन कुछ लोगों का ऐसा भी कहना था भारत में अधिकतर लोग ऐसे हैं जो कृषि प्रधान देश है भारत, और अधिकतर लोग ऐसे हैं जो क्या करते हैं, कृषि से अपनी जीविका को चलाते हैं, इसीलिए भारत जैसे देश को क्या करना चाहिए, भारत जैसे देश को कृषि की तरफ पंचवर्षीय योजना में ध्यान देना चाहिए, आप सभी को याद रखना है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं सबसे पहली बात तो ये निकल के आती है हमारे लिए, तो विकास के इन दोनों मॉडल के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बहस होती है। इसके अलावा आगे चलकर सरकार द्वारा जिन नीतियों का अनुसरण किया जा रहा था उसमें हम देख रहे थे समाजवाद को ज़्यादा पसंद किया जा रहा था, समाजवादी व्यवस्था के ज़्यादा गुण दिखाई देते थे, क्योंकि भारत में बहुत ज़्यादा भेदभाव था। गवर्नमेंट का कहना था कि अगर हमें भेदभाव को ख़त्म करना है तो हमें समाजवाद की तरफ थोड़ा सा अधिक ध्यान देना होगा, अगर हमें अमीर गरीब का अंतर ख़त्म करना है तो भी हमें समाजवाद की तरफ ही ज़्यादा ध्यान देना होगा। तो इस तरीके से विकास के मॉडल की दो बहस है। सबसे पहले हम बात करते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था वाला पॉइंट। मिश्रित अर्थव्यवस्था, क्योंकि आप सभी को पता है कि भारत जब आज़ाद हुआ तो भारत के सामने दो ऑप्शन थे, या तो पूंजीवाद या समाजवाद। भारत ने ना तो पूरी तरीके से पूंजीवाद अपनाया, ना ही पूरी तरीके से समाजवाद अपनाया। भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिक्स्ड इकोनॉमी अपनाई, जिसके अंदर हमने पूंजीवादी और समाजवाद दोनों के गुण देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपकी स्क्रीन पर है, इसमें आपसे पूछा गया है भारत के नागरिक को दिए गए संवैधानिक अधिकार पर टिप्पणी कीजिए। भाई भारत के नागरिक को कौन-कौन से संवैधानिक अधिकार मिले हैं? तो सबसे पहली बात तो वे सभी अधिकार जो भारत के मौलिक अधिकार हैं वो एक तरीके से आपके संवैधानिक अधिकार है। तो आपको सभी मौलिक अधिकारों का वर्णन करना है। आप सभी को पता है मौलिक अधिकारों की अगर संख्या की बात करें तो छः है। सबसे पहले आपका अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक समानता का अधिकार, फिर अनुच्छेद आप सभी का 19 से लेकर 22 तक जो है स्वतंत्रता का अधिकार, 23 से लेकर 24 तक आपके धार्मिक शोषण के विरुद्ध अधिकार है 23 से 24, और 23 से 24 के बाद में 25 से 26, 25 से 28 तक ये है हमारा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। इसके बाद में 28 से सॉरी 29 से 30 तक ये है हमारा अल्पसंख्यकों के शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार, और अनुच्छेद 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये सारे के सारे अधिकार आपको डिटेल से बताने, किसमें क्या बताई गई है, किसमें क्या बातें नहीं बताई गई, ये सारे आपको डिटेल वाइज इसमें वर्णन करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है। इस क्वेश्चन में आपको ये बताना है राजनीतिक व्यवस्था को प्रभावित करने वाले कारण। देखो, राजनीतिक व्यवस्था को बहुत सारी चीज़ें प्रभावित करती है। सबसे पहले वहाँ पर जनता जो है वो राजनीतिक दलों को प्रभावित करती है। दूसरा, जनता की हम बात करें जनसंख्या, तो जनसंख्या का रूप भी राजनीतिक व्यवस्था को प्रभावित करता है। अगर हमारी जो जनसंख्या है वो अधिक मायने में किसी एक खास पर्टिकुलर जाति, धर्म या फिर संप्रदाय से संबंध रखती है तो वहाँ पर उस जाति का जो प्रभाव है वो वहाँ की राजनीति पर देखने को मिलता है। दूसरी बात, हमारा जो राजनीतिक व्यवस्था है वो लोगों की एजुकेशन सिस्टम पे भी डिपेंड करता है कि लोग कितने पढ़े लिखे हैं, उसी हिसाब से लोगों की जो वैचारिक सोच है वो निकल के आती है। तो राजनीतिक व्यवस्था को प्रभावित करने में शिक्षा का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। इसके अलावा राजनीतिक पार्टियाँ जो है वो भी राजनीतिक व्यवस्था को प्रभावित करती है। अगर किसी देश में दो ही दल है या एक ही पार्टी है तो वहाँ की राजनीति अलग तरीके की दिखेगी। जहाँ पर बहुदलीय व्यवस्था होती है वहाँ की राजनीति अलग दिखाई देती है। तो आप सभी को ये वाला कॉन्सेप्ट भी और ये वाला पॉइंट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा गया है उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। आप सभी को पता है लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। उदारीकरण को लिबरलाइजेशन, निजीकरण को प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन को वैश्वीकरण की प्रक्रिया में विकास अर्थव्यवस्था पर चर्चा कीजिए। आपको इस वाले क्वेश्चन के अंदर ये बेसिकली बताना है, आपको इस वाले क्वेश्चन के अंदर बेसिकली ये बताना है कि जो हमने जब एलपीजी मॉडल अपनाया तो सबसे पहली बात तो उस समय आपके प्रधानमंत्री कौन थे? नरसिम्हा राव। फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो उस समय की जो कठिन परिस्थिति थी, कुछ ही दिनों का हमारे पास व्यापार करने के लिए विदेशी मुद्रा बची थी और इस वजह से हमारी विदेशी निवेश काफ़ी ज़्यादा घट गया था। उस डूबती अर्थव्यवस्था को हमने बचाने के लिए हमने क्या किया, एलपीजी मॉडल को अपनाया। और जब हमने इस एलपीजी मॉडल को अपनाया तो एलपीजी मॉडल अपनाते के साथ ही भारत में जो है निजीकरण को बढ़ावा मिला, पूंजीवादी व्यवस्था जो है उसको थोड़ा सा बढ़ा मिला और साथ ही साथ डब्ल्यूटीओ की जितनी शर्तें थी उन शर्तों को हमने धीरे धीरे मानना शुरू कर दिया। तो ये वाला कॉन्सेप्ट भी आप सभी को याद रखना है। विदेशी कंपनियों के लिए पहले लाइसेंस प्रथा या इस प्रकार की व्यवस्थाएँ होती थी, ये व्यवस्थाएँ धीरे धीरे भारत ने क्या करनी शुरू कर दी, ख़त्म करनी शुरू कर दी। तो आपको ये भी याद रखना है। इसके अलावा अगर हम बात करें भारत के अंदर ही, अगर इसके अंदर हम बात करें भारत के अंदर ही, तो उदारीकरण के आने से विदेशी निवेश की सीमा बढ़ी है, एमएनसी की संख्या बढ़ी है, साथ ही साथ देश के लोगों को रोजगार मिलने लगा है, साथ ही साथ सरकार की जो नीतियां हैं उसमें भी हमें काफ़ी ज़्यादा नरमाई देखने को मिलती है। तो ये सारे के सारे पॉइंट कॉन्सेप्ट जो है आप सभी को याद रखना है। ये बेसिकली मैं आप लोगों को क्वेश्चन को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि क्वेश्चन जब ये है तो आप सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए कि इसमें किस प्रकार के पॉइंट आपको लिखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर शो रहा है, क्वेश्चन नंबर फाइव है। इसमें भारत की संघवादी व्यवस्था की कार्यप्रणाली पर बताना है। तो संघवादी व्यवस्था की कार्यप्रणाली, आप बोलेगा कोई बच्चा कार्यप्रणाली क्या है, तो आप इस क्वेश्चन को समझने से पहले आपको इसका इंग्लिश पढ़ना है।
आपको जो क्वेश्चन भी दिक्कत लगे, जैसे इसमें लिखा हुआ है discuss the working of the federal system, यानी फेडरल सिस्टम जो है किस प्रकार से कार्य करता है, आपको इसके अंदर कुल मिला के ये बताना है। इसमें फेडरल सिस्टम की जब हम बात करते हैं तो इसमें हमको पता चलता है कि भारत के अंदर शक्ति का विभाजन जो है वो कितने वर्गों में किया गया है, तीन वर्गों में किया गया है। फेडरलिज्म का मतलब, संघवाद का मतलब सिंपल सा है कि देश में दो या दो से अधिक स्तर पर शासन होने की व्यवस्था संघवादी व्यवस्था कहलाती है। और भारत के अंदर तीन प्रकार के से हमने अपने संघों को विभाजित किया है। सबसे पहले केंद्रीय सरकार होती है, फिर राज्य सरकार होती है और फिर स्थानीय सरकार होती है। हमने इस तरीके से उनके लिए अलग-अलग विषयों का भी हस्तांतरण कर रखा है ताकि वो क्या कर सके, उसी हिसाब से अपना निर्णय ले सके, एक दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप ना करें, अच्छे तरीके से शासन व्यवस्था चले। कार्यप्रणाली में यह है कि हर किसी के लिए जो अनुच्छेद के अंदर बात कही गई है कि भाई आप इतने अनुच्छेद तक आप इन इन अधिकारों को रख सकते हैं, केंद्र सरकार के पास में अधिक अधिकार है, जैसे विदेशी मामले, किसी राज्य की सीमाओं को बढ़ाना घटाना, साथ ही साथ में एजुकेशन सिस्टम, देश की व्यापारिक व्यवस्था, टैक्स कर, इन सब पर ये बड़े-बड़े मुद्दे हैं, इन पे कौन कौन नियम निर्धारण करता है, संघवादी शासन व्यवस्था। ऐसा भी हो सकता है किसी एक कॉमन विषय पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों कानून बना दे, लेकिन ऐसी स्थिति में फिर हम केंद्र सरकार, क्योंकि बड़ी सरकार है, इसीलिए हम उसके द्वारा बनाए गए कानून को ही हम मानते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है और ये अगला खंड आपका स्टार्ट हो चुका है। यहाँ से आप इजीली, मैं अगर कहूँ तो आप दो तीन क्वेश्चन कर सकते थे, जैसे आप उदारीकरण वाला जो क्वेश्चन है ये वाला कर सकते थे, भारत का संघवादी व्यवस्था ये भी आप कर सकते थे। और ये पेपर में ऐसा नहीं है कि अब आ गया तो आएगा नहीं, ये आ सकता है। ये वाला क्वेश्चन सबसे लड्डू है, आप ये क्वेश्चन कर सकते थे आप, या फिर ये क्वेश्चन कर सकते थे। मेरे ख्याल से तो पांचों क्वेश्चन बहुत आसान है, जिसमें आप छोड़ो ही ना, मेरी तरफ से तो यही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इस क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया है भारत में विकेंद्रीकरण के विचार को क्रमिक कीजिए। यानी आपको भारत में विकेंद्रीकरण का मतलब क्या होता है, जब सत्ता का केंद्रीकरण किसी एक या कुछ पर्टिकुलर लोगों के हाथ में नहीं होता, वो सत्ता का विकेंद्रीकरण कहलाता है। और उसके ऊपर विकास की आपको क्या करनी है, चर्चा करनी है। इसमें आपको बताना है कि विकास किस प्रकार से गतिमान हो पाता है। विकेंद्रीकरण, जैसे गांधी जी की व्यवस्था थी वो सत्ता का विकेंद्रीकरण चाहते थे, जयप्रकाश नारायण जी वो सत्ता का विकेंद्रीकरण चाहते थे ताकि अधिक से अधिक लोग जो है वो अपनी प्रतिभा को भी दिखा सके और कुछ लोगों के हाथों में ही शासन की बागडोर जो है केंद्रित ना हो जाए। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित किसी एक पे टिप्पणी कीजिए, आपको किसी भी दो पर तो दो ही दिए हुए। भारत की राजनीतिक भाग-, भा-, भागीदारी यानी भारत में जो पार्टिसिपेशन है पॉलिटिकल में वो किस प्रकार से है, और भारत में कृषक आंदोलन, तो कृषक आंदोलन तो मैंने करा रखे हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखे तो आप देख सकते हैं। भारत की राजनीति में जो, जो है भागीदारी यानी भारत की राजनीति यानी भारत का जो, अ, राजनीतिक व्यवस्था इसमें क्या भागीदारी है? तो भागीदारी का मतलब होता है कि उनका पार्टिसिपेशन कितना है। यहाँ पर हम अलग अलग वर्ग के जैसे महिलाओं का, पुरुषों का, इनके पार्टिसिपेशन की बात करते हैं, नहीं महिलाएँ कहाँ तक अपने डिसीजन या निर्णय को ले पाती हैं, इसके बारे में भी हमको बात करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, इसमें आपसे पूछा गया है मानव विकास यानी ह्यूमन डेवलपमेंट की बुनियादी या न्यूनतम आवश्यकता क्या है। तो मानव विकास कब कब होता है? जब शिक्षा का शिक्षा का प्रसार होता है, शिक्षा का प्रसार होता है पहली बात। दूसरी बात क्या होता है, हमें इसी टाइम पे हमें ये चीज़ भी देखने को मिलती है कि जितनी अधिक इनकम लोगों की प्रति व्यक्ति आय जितनी अधिक होगी तो आय को भी विकास का एक बुनियादी आवश्यकता मान लेते हैं। तीसरी बात करते हैं हम, तीसरी बात तो शिक्षा का प्रसार हो गया, फिर एक जन कल्याण के कार्य भी हो जाएंगे, सरकार द्वारा बनाई गई पॉलिसी या नीतियाँ जो है ये भी इसके अंदर आप सभी के आएगा। तो आपको ये वाला कॉन्सेप्ट भी याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, इसमें आपसे पूछा गया है भारत या भारतीय राजनीति में क्षेत्रीयकरण की नई आर्थिक नीतियों का समालोचनात्मक वर्णन करना है आपको। इसका मतलब ये है कि भाई भारत के अंदर जो राज, भारत की राजनीति है उसमें क्षेत्रीय और नई आर्थिक नीति, जैसे नई आर्थिक नीति में हम एलपीजी मॉडल देखेंगे, विदेशी कंपनी जो हमारे देश में आ रही है, एमएनसी, टीएनसी, इस प्रकार से कंपनी आ रही है, उन कंपनियों का इसमें बताया गया है क्षेत्रीयकरण। क्षेत्रीयकरण मतलब फिक्स निर्धारण कर देना ताकि ये अधिक से अधिक अपनी पॉलिटिकल पावर्स को इंक्रीज ना कर सके। आप सभी को ये वाला कॉन्सेप्ट याद रखना है। नेक्स्ट और क्वेश्चन नंबर लास्ट है, इसमें आपसे पूछा गया है स्वतंत्रता के बाद भारत में लोकतंत्र को परिभाषित कीजिए। तो उन्नीस सौ बावन में, फरवरी उन्नीस सौ बावन में सबसे पहले इलेक्शन हुए। इस पहले इलेक्शन में कांग्रेस पार्टी एक तरफा जीत रही। थ्री थ्री एट नाइन में से कांग्रेस पार्टी को जो है तीन सौ चौंसठ सीटें मिली, three four nine, four eight nine से, फोर एट नाइन में से। और दूसरी कोई राजनीतिक पार्टी इसके आसपास भी नहीं भटकी। जब अगला इलेक्शन हुआ तो उसमें इसको three seven one, three seven one, three nine four में से इतनी सीटें मिली। तीसरा इलेक्शन हुआ तो थ्री नहीं, यहाँ पर फोर आएगा, फोर फोर नाइन फोर में से आपको दो सौ इकसठ सीटें मिली। दूसरी राजनीतिक पार्टी कोई भी इसके आसपास भी नहीं भटकी। तो लोकतंत्र के अंदर भारत स्वतंत्रता के बाद भारत की जो स्थिति है वो हमेशा सुधरती हुई हमको दिखी है। और साथ ही साथ में क्योंकि भारत में आज़ादी से पहले तो यहाँ पर या तो हमारे राजतंत्र था या अंग्रेजों का शासन था, हमने देखा। तो एक इंडिया के अंदर लोकतंत्र कैसे आया, चुनाव आयोग की स्थापना किस प्रकार से हुई और किस प्रकार से लोगों को ट्रेनिंग दी गई चुनाव के अंदर। भारत उस समय लोगों को सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार देने जा रहा था, जब देश विकसित देशों में भी महिलाओं को या कई देश ऐसे हैं जहाँ पर महिलाओं को वोटिंग राइट नहीं मिला था। तो ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट मैं आशा करता हूँ आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गए होंगे। बाकी और भी वीडियोस आप सभी के लिए आएगी, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी मिलते हैं आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।